नमस्कार, मैं शिवानी Bihari news में आप सभी का स्वागत करती हूं और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे बैंगन के बारे में। बैंगन आप सभी के घर में बनता होगा, लेकिन घर के कुछ ऐसे सदस्य होते हैं जिन्हें बैंगन बिल्कुल भी पसंद नहीं होता। भले ही कुछ लोगों को बैंगन अच्छा ना लगता हो, लेकिन आपको बता दें कि बैंगन बिना गुण का नहीं है। बैंगन के औषधीय गुण इतने हैं कि जिन्हें जानने के बाद इसे देखकर आप इनकी शिकायतों की झड़ियाँ नहीं लगाएंगे। आज के वीडियो में मैं आपसे बैंगन खाने के फ़ायदों को विस्तार से बताऊँगी। बैंगन में विटामिन, फेनोलिक्स और एंटीऑक्सीडेंट प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं। इन खास तत्वों की वजह से बैंगन स्वास्थ्य संबंधी कई समस्याओं को दूर करने के लिए एक औषधि का काम करता है। डायबिटीज़ की समस्या में बैंगन का उपयोग लाभकारी माना जाता है, क्योंकि इसमें पाए जाने वाले phenolics type 2 diabetes की समस्या के जोखिम को कम कर सकते हैं। वहीं दूसरी ओर phenolic antioxidant गुण oxidative stress को कम कर hyperglycemia यानी हाई ब्लड शुगर के प्रभाव को कम करने में सहायक माने जाते हैं। बैंगन में vitamin A, vitamin C के साथ B-carotene और पॉलीफेनोलिक कंपाउंड पाए जाते हैं। इन तत्वों की वजह से बैंगन में शक्तिशाली कार्डियो प्रोटेक्टिव इफेक्ट पाया जाता है, इसलिए इसे हृदय स्वास्थ्य के लिए अच्छा माना जाता है। बैंगन का उपयोग याददाश्त बढ़ाने में भी सहायक साबित होता है, क्योंकि मानसिक स्वास्थ्य के लिए आयरन, जिंक, folate और विटामिन ए, बी और सी उपयोगी माना जाता है, जो बैंगन में भी उपलब्ध होते हैं। इसलिए कहा जाता है कि बैंगन का सेवन इंसान में खुशी की भावना को जगाने का काम करता है, साथ ही यह दिमाग की कार्यक्षमता को बढ़ाने में भी मददगार माना जाता है। बैंगन का ये गुण जानकर आपको हैरानी होगी। आपको बता दूं कि अगर आप धूम्रपान छोड़ना चाहते हैं तो यह आपकी सहायता कर सकता है। 100 ग्राम बैंगन में करीब 0.01 मिलीग्राम निकोटीन मौजूद होता है। हालांकि सिगरेट पीने वालों के लिए निकोटीन की यह मात्रा काफ़ी कम है, लेकिन अगर आप सिगरेट छोड़ने का मन बना चुके हैं तो यह आपको इस काम में थोड़ी मदद तो कर ही सकता है। पाचन तंत्र को सुधारने में बैंगन खाने के फायदे काफ़ी मददगार साबित होते हैं। स्टीम कुकिंग से बना बैंगन पाचक रसों को प्रेरित करने का काम करता है। पाचक रस भोजन को पचाने में अहम भूमिका निभाते हैं, इसलिए ऐसा कहा जा सकता है कि बैंगन का उपयोग पाचन प्रक्रिया को सुधारने में सहायक साबित होगा। अगर आप मोटापे की समस्या से परेशान हैं और वजन घटाने की कोशिश कर रहे हैं तो बैंगन आपके बड़े काम आने वाला है। वजह यह है कि 100 ग्राम बैंगन में 92 ग्राम पानी पाया जाता है, वहीं फैट की मात्रा काफ़ी कम होती है। बैंगन में उच्च मात्रा में फाइबर होता है, साथ ही इसमें बेहद कम कैलोरी होती है। इस कारण यह पेट भरने के साथ साथ मोटापे की समस्या से जूझ रहे लोगों के लिए भी एक अच्छा विकल्प होगा। कैंसर की समस्या में भी बैंगन खाने के फायदे देखे जा सकते हैं। वजह यह है कि इसमें एक खास तत्व एंथोसाइनिन पाया जाता है। एंथोसाइनिन कैंसर कोशिकाओं के प्रभाव को कम करने का काम कर सकता है, इसलिए ऐसा कहा जा सकता है कि बैंगन का उपयोग कैंसर की समस्या से जूझ रहे लोगों के लिए काफ़ी हद तक फायदेमंद साबित होगा। बैंगन कई गंभीर समस्याओं के उपचार के साथ साथ शरीर की प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने में भी सहायक माना जाता है। प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने के लिए vitamin A, C, D, E, B2, B6, B12, Folic acid, iron, selenium और जिंक अहम भूमिका निभाते हैं। वहीं बैंगन में विटामिन के साथ साथ आयरन और जिंक मौजूद होते हैं जो प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने का काम करते हैं। बैंगन में विटामिन सी, विटामिन ई और विटामिन ए के साथ साथ फैटी एसिड भी पाए जाते हैं, जिन्हें त्वचा संबंधी संपूर्ण स्वास्थ्य के लिए लाभकारी माना जाता है। इन तत्वों की मौजूदगी त्वचा से दाग धब्बों, झाइयों और मुहासे जैसी समस्या को दूर करने के साथ स्किन को अल्ट्रावायलेट किरणों से बचाती है। लंबे और मजबूत बालों के लिए बैंगन का इस्तेमाल किया जा सकता है। इसका सेवन करने से बालों को फ़ायदा होता है। वहीं इसका हेयर मास्क बनाकर उपयोग करना भी काफ़ी लाभकारी सिद्ध हो सकता है। दरअसल बैंगन में विटामिन ए, ई, फोलेट और नियासिन के साथ आयरन और जिंक मौजूद होते हैं, जो कि मैंने आपको ऊपर बताया है। ये सभी तत्व झड़ते बालों की समस्या को ख़त्म करने में सहायक माने जाते हैं, साथ ही बालों के विकास में भी मददगार साबित होते हैं। आज के वीडियो में बस इतना ही। फिर मिलेंगे नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। और हम आशा करते हैं कि बैंगन से संबंधित हमारा यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर आप किसी विषय पर हमसे कुछ और पूछना चाहते हैं तो हमें आपके सवालों के जवाब देने में खुशी होगी। आप हमें अपने सवाल कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। धन्यवाद।